तो फ्रेंट्स कल यहीं से ब्लॉग खतम हुआ था मैंने इसमें पूरिया बनाई थी और पूरिया बनाने के बाद आज मैं इसी से ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूं आज मैं बना रही मेथी यालू मैं अपनी पूरी मम्मी की स्टाइल में बिना ताम-जाम के लोग ट्रमाटर दाल देतें यह लेकिन अज मैं बिल्कुल न की डालूगी कुछ अच्छ नहीं डाल रही हूं मेरी मम्मी मैं बना भी सबस्दी में मुझे असे लगता है कि अचाज कम हो सकें अतना टेल नसाला कम छाना चाहिए जरूरत हीं नहीं होती इस टाइम स्टाब बनाने जरूरत इ छेहर के मिर्ची जीरा डाल दाल कि सब्सक्राइब रखिए 스हर के लिए बनाई हूं कि यूजीません क्योंकि मेरे लंच के लिए मैं बना रही हूं और रेखास्ट हमारा हो चुका था जो आपने पहले ही देखा कि मैंने पूरियां बनाई हुई थी और अलू डालने के लिए हम इसको थोड़ी देर ऐसे ढूंड लेंगे और तब तक मैं मेथी को निकाल लेती हूं मेथी का सारा पानी ऐसे निचोड निचोड के मैं निकाल लूँगी अच्छे से क्योंकि हरी सबजियों में आजकल बहुत पानी वैसे ही आता है सबजी में डालेंगे फिर बहुत ज़्यादा भर जाएगा पानी तो इसलिए मैंने इसका पानी निचोड- نिचोड-के एच्छे से निकाल लिया है, अब हम मेथी को मिलाएंगे आलूं के साथ तब तक आलू हमारे थोड़े से फ्राय हो गए है, इसमें डालूंगे में हल्दी और थोड़ा से चलाfight हल्दी के साथ फिर इसमें डाल दूंगे मेथी मेथी को भी चला देंगे हम अभी जादा लग रही है थोड़ी देर मेथी कम हो जाएगी क्योंकि पत्ते हैं पिचक जाते हैं तो बस नमक डाल देते हैं नमक के बाद मैं इसमें डाल दे रही हूँ भूलाल मिर्च घर की पिस्धी हुइ शाथ नलेंगे ठोड़ा सा धनिया को मिक्स करके ढकन लगा के थोड़ी थोड़ी देर में इसको चलाते रहेंगे और मेथी की सबजी बिलकुल तयार हो जाएगे तो ये देखे मेथी की सबजी बिलकुल तयार हो गए और मेथी देखे पता ही नहीं चल रही है जादा मेथी अच्छी लगती है खूब सारे मेथी मैं इसको अलग-अलग तरीके से बनाती हूँ, कभी थोड़ी सी मंटर डाल देती हूँ, कभी ऐसे बना लेती हूँ, तो बस मेथी आलो हमारा बनके तैयार हो गया है, अब जो हमारी हमने मेथी की पूरिया बनाई थी, उसी से मैं बना रही हूँ पराठे, क्योंकि पापा को पूरी नहीं काना था, पराठा काना था, तो मैंने इसी हाटे से पपक लिए सेख दिये हैं मेथी के पराठे, मेथी बहुत कम है, क्योंकि पूरियों में मैंने कम डाली थी, बेलते नहीं बनता है, इसलिए, और अब हो गई है साम, देखे, अगरक मैंने कूटा था, चाय ब बनते हैं, एकदम फूले फूले, नरम, मुलाइम, सॉफ्ट तो यह मैंने बड़ी सी छनी ले ली है, और यह देखे, कितने सारे सिलके निकल गया भी, इसी पानी को मैं यूज करूँगी, बार बार पानी के अविश्ट करना अच्छे से सब दो लिया, और यह देखे, मैंन तो हमें सुबा ही खाने है, मंगोडे वस्पसाम को खाने है, तो मंगोडे अभी मैं बनाऊंगी, आठ बज़े तक अभी साड़े पांच बज़ रहा है, तो यह अच्छे से फूल भी जाएगा, तब तक मुझे बनानी है कुछ चटनिया, तो यह देखे, एमली मैंने बिग अच्छे खा लेगी, क्योंकि उसको हरी मिर्ची मतलब आजाती है, फिर वो चिलाती है, भुसा करती है कि हरे मिर्ची क्यों डाली, तो लाल मिर्ची डालती है, इसके साथ ही हरी दनिया की चटनि बना रही हूँ, और साथ मैं अगर किसी को प्याज डिवाना होगा, तो यह एड़ कर दूँगी और इमली वाली चट्नी बनाऊंगी तो बस धनिया टमाटर वाली चट्नी बना लेती हूँ मेरी फेवरेट बन चुकी छोटी सी कड़ाई में लाई थी मज़े तनी अच्छी लगने लगी है कि अब मैं सारी चीज़ें इसी में बनाती हूँ पर बहुत जल्दी जल जाती है छोटी है और हल्की भी है क्या भी यह बना तो रही हूँ यह देखिए कितने गोल गोल मंगोड़े कितने मस्त लग रहे हैं और यह देखिए मैंने दही में तड़का भी माल लिया अब यह देखिए मैं बड़े भी बना के यहाँ पर रख देती हूं मैं यहाँ पर बता रही थी आपको कि मैंने दिया है कर्टोरी में पानी हाथ पर लगाएंगे पानी और ऐसे हम बड़े का जो बैटर है उसको हम ऐसे डालेंगे यह देखिए अच्छे से इसलिए मैंने गाड़ा बनाया था कि इस तरह से हम इसको हाथ पर रखके अच्छे से चप्टा करके बना पाएं तो आज मैं चप्टे वाले बड़े बना रही हूँ और इस तरह से दीरे दीरे ऐसे बिल्कुल आराम से क्यों मुझे प्रक्टिस है तो मैं फटा फट देखिए करते जा रही हूँ और इस तरह से हम एक बार में चार चार करके सेगेंगे और अभ कितनी अच्छे दहीबड़े बन रहे हैं तो friends एक पर पास से देखिए कितनी अच्छे फूले फूले दहीबड़े बन रहे हैं कितनी ज़ादा फूले अब आप देखिए Zhenah कितनी अच्छे से भनए हैं छिलके वाली दाल का छिलके वाली दाल आप जब लेंगे तो ऐसे ही फूले फूले आपके नरम नरम धही बड़े बनेगे अब मैं धही बड़े बना के जेक के ये आप देख सकते हैं कितने फूले हैं जिसे आपने पूरियां बनाई हूँ और एकदम पतले-पतले मैंने चप्टा करके डाले देए अब हमें ये करना है कि जब तक हम दूसरा गान सेखेंगे तब तक हम इसको रख देंगे उसके उपर और दूसरा गान सेखेंगे फिर सुबह होते ही मैंने नहाया धोया और एक हिचड़ी की ठाले निकाले जिसमें की हैं चावल, नमक और मुंकी दाल, लड़ू, पैसे और घी और आलू वगरा भी रखते हैं भी मुझे कुछ-कुछ और रखना है जो भी वो मैं रख दूंगी बात में जितना भी हो सका मुझे क्योंकि सुबह बहुत जल्दी पढ़ती है और मुझे दान सबसे पहल मैंने निकाल दिया जो जरूरी था उसके बास मैं देख की रूँगी कि मुझे क्या पतना है बस इतना ही लगता और बाद में इसमें घी का तड़का लगाऊंगी हींग और जीरा का तो बस नमक और हल्दी डालके मैं इसको बनाने के लिए रख देती हूं पिल्कुल आज देसी स्टाइल में देसी मतलब उसमें और इतर मैंने लड्डू भी बनाने के लिए और रखने क्योंकि लड्डू मेरे ना खतम हो गयते तो इसलिए मैंने और लड्डू बनाने के लिए गुर्ड मैल्ट करने के लिए रखी तिली तो मेरी भूनी हुई रखी है बस मुझे इसमें थोड़ा सा दरदरा पीस के ही डालना है बाकी और मैंने लड़ू बनाए थे तो पहले खतम हो गए तो मैंने सुचा अभी और बना लेती हो क्योंकि आज के दिन लड़ू नहीं है मतलब पगवान के बोग के पास रखे ह है बाकी वह रख दिये हैं लेकिन और अभी क्या हुआ मेरे हस्फेंड को है है ऑफिस के लिए चाहिए था उन्ह मोला फ्योरे से हिपदी रख दो तो इसरी मैंने लड़ू वहां के लिए रख दिये तो घर के लिए लड़ू खतम हो गए तो मैंने का चलो फिर से और बना ल चुके हैं तैयार और खिचडी भी बनके तैयार हो गई है अब मुझे बस इसमें तड़का लगाना है और इधर दूद आ गया था तो दूद करम करने के लिए भी रख दिया और साथ में मुझे ये इमली की चटनी भी बनानी है जो कल मैंने विखोगे रखी थी फिर कल बनी पाई तो अभी मैं जा रहे हूँ चटनी बनाने और खिच्डी में तढ़का लगाने देखें बीजे पूरे निकाल लूंगी अच्छे से इसको छान लिया और फिर थोड़ा थोड़ा पानी डालके और चान लूगी घिक्शे से इस तरह से हमने पूरा गोड़ा अलग कर ल सब्सक्राइब करें धन्यवाद